तो दादी जी जब आप छोटे थे तो उस समय अंग्रेजों का क्या दासत था कि गंटी बती थे सब भाग जाते थे लगता था सब लोग खिटकी उटकी अपना बंद करके चिप जाते थे नहीं कि यह हो कि अंग्रेज पकड़ने जाएंगे मार दालेंगे इतना लोगों के अंदर दैसत दैसत था है कि अधर कंटी बज पकी तो सारी लोग हो जाएंगे हो जाते थे हम कभी अपने पिता जी के दुकान पर जाती थे रास्तर में जाती थे तो रोते हुए चिलाते हुए भाग ती क्योंकि दुकानी नदधी मधिर पड़ता था आगे निकल गई रहती थे अपने मकान से, तो दो मंजिला हमारा दुकान था, बस उसमें ले जाएका हमारे पीता जी चुरुआ देते थे, हम लोग उस समय के बच्चे है ना, सिर्फ माबाप घर में रखते थे, इसकून भेड़ते थे, वो भी ठेला से पर्दे के साथ भेड़ते है, इसने बाहर की कोई की हमको मालू नहीं है, और घर से बाहर नहीं ले जाते, मेला भी नहीं ले जाते है, करते है यह गंदे लोगों का काम है, घर में रहो, सुद्र से खाओ, पीगो, जो भादर्स थे, वो यही बोलते थे, कि जो मेला जाते ही, यह गंदे लोग जाते है नहीं जाती थी घर में ही रामायर महाभारत सब होता था यह सब घर में वहताएँ अगरोटने के लिए बास बाहर जाते थे पढ़ाए कितना किया था आपने कितना असे तक पढ़िया है जमकि स्वर्यसान के बाद तो हमारी साधी हो गई बाद जैसे घंटा हुता है तन लोग आवाज हो टो लोग खिप जा दो प्रिशनी उसनी अपनी छिपाँने इतना याद है हमको अग्रेजो का एक कोड़ वर्ट था कि घंटी बजा दे थे तो अग्साता खोजा दे थे तो वहां से हमारे पिताजी सासूर के पिताजी जो थे तीन पूस्त हो गया वो लोग बेचे भी नहीं वैसे छोड कर मकान को अपने जो समान लाते बना था लेकर चले आये थे हम लोग को अपना मकान छोड़े तो बाकी और इसे कभी आपने अपने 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 से अंदेश को देखा नहीं है नहीं देखे नहीं है तो देख सकते हैं यह दादी जी है और इससे बात हुए इस समय इनकी उन लगबग 92 के सथ अंतिम होगा आपको आगे दिखाते ही मकान गरा आपको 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 आपको